जोतिरा दित्य सिंधिया ने अपने स्तीफिय पत्रों में लिखा 18 साल तक उन्होंने पार्टी किसे वागी 18 साल अलका लामा जैसे समर्पित कॉंग्रस में बहुत से कारी करता है जिनने 20-20 साल दो-दो दशकों तक कॉंग्रस का जंडा उठाया और कभी उन्हें कुछ नहीं मिला उस तरीके से जो उनका हक था क्योंकि मारा गया आप त्वारा आप जैसे नेताओं द्वारा जो आजस्तिफा दे रहे हैं क्या नहीं मिला जोतिरा दित्य सिंधिया को आते ही पिता जी का संगाश था उनके साथ काम किया था हमने तब तो में मालूम नहीं था ये जोत्रा दित्य सिंधिया कहां है हम जंडे उठा रहे थे हम दरिया बिचा रहे थे हम संगाश कर रहे थे लेकिन आते ही लाड साब को लोकसभा की टिकेट मिल गई सानबूती की लहर में जीते गमंड आ गया दूसरी बार जीते 2004 में सिधा केंद्रिया मंत्री बन गए 2004 के बाद फिर 2008 में चुनाया वाया फिर लोकसभा टिकेट मिली फिर मंत्री बन गए केंद्रिया मंत्री रहे उसके बाद अब उनको परदेश अध्यक्ष भी चाहिए अब उन से चट पटाए, वो यह ना राजा बिना मुकट के कैसे रह सकता, बिना ताज के कैसे रह सकता है, वो इन से बरदाश नहीं है, मध्य परदेश का यह कर् altri कारिकर्टा को कौनगी, बिल्कुल निराश dust मत हो यहगा, यह बेनकाब हुए है, अपनी सोच, अपनी विच् और उसका संगठन है जिसे उठाने के जम्मेदारी हम लोगों ने सभी को लेनी होगी मैंने अभी एक ट्वीट भी किया है जब मैं कॉंग्रेस के अध्यक्षा शिर्मती सोनिया गांधी जी से मिली थी मैंने मैंडम को कहा कि मैं वापिस अपने घर आना चाहती हूँ क्योंकि मैं जब दो दशकों के बाद पार्टी से गई थी एक आंदोलन में गई थी एक विचारदारों कराने वारा नसी तक गई थी लेकिन जब उस पार्टी ने देखा कि भाजपा से समझोते करने शुरू कर दिये हैं वो भाजपा की बी टीम बन चुकी है राजीव जी के भारत रत्म को वापस लिये जाने का परिस्तावका अलकलाबा ने पुर्जोर विरूत विधानसभा के पटल पर किया था मुझे खुशी है सोनिया गांदी जी ने इस बात को जब कहा मुझे मिली कि तुमने कॉंग्रस चोड़ी जरूर थी लेकिन तुम कॉंग्रस को अंदर से नहीं चोड़ पाई और यही था कि राजीव जी के भारत रत्म को लेकर जब बात उठी और उसी पार्टी की विचारधारा जिसको जो बीजेपी को समर्थन कर रही थी मैं अपने घर वापिस लोटीओ लाला चोता आप यकीन नहीं मानेंगे 2019 के चुनाव में गुजरात के संग के बड़े नेता मेरे घर तक पहुच चुके थे क्योंकि आम आद्मी पार्टी छोड़ रही है तो भाजपा में आ जाई और लोकसभा की दिल्ली से टिकेट का भी वायदा किया लेकिन एक ही बात कही थी मैं दो दशकों तक कॉंग्रस में रही हूँ एक गांधी वाती विचारधारा से रही हूँ अज भी जब आद्मी पार्टी को भाजपा की बी टीम बनते होँए देख रही हूँ तो उस समय भी भाजपा में नहीं किसी ओर दुसरे दल में नहीं अपनी कॉंग्रस अपनी विचारधारा अपने घर वापस लोटना मैं पसंद किया तो जो लोग ये कहते हैं कि मैदम पार्टी तो आपने भी छोड़ी थी अलका लांबा के पार्टी छोड़ने और घर वापिस आने में और दूसरे नेताओं के पार्टी छोड़ने में अपने लालर्च में आदेखा मध्यपरदेश में एक स्थिर कॉंग्रेस के सरकार को गिर चाहती हूँ जब आप टिक्टे दे तो ये फैसले आप करिए उस कारिकर्टा को देखिए जो पार्टी में समर्पित है अपना सब कुछ लगा कर पार्टी के लिए जी जान से संघर्ष करता है अंदोलन करता है प्रोटेस्ट करता है लाठियां खाता है अपना शरीम निला कर लेता है टिकेट पर हक उसका होता है लेकिन यहां होता क्या है गनेश परिकर्मा होती है चुनाव नजदीकाते बायो डेटा लेकर कोई 24 अकबर रोड और कोई बड़े नेताओं के घर की परिकर्मा करना बायो डेटा लेकर शुरू करते है फिर आरोप लगते हैं कि पैस सदीया के साहते विदयाक चोड़कर जा रहे है अगर उन्य नेता के कहने पर टिकेट न दिया घया होता और यह टिकेट सोचकर दिया होता ही कंगरस के लोग है कोई कहीं पे भी सानसद एक भी विधायक हमें नेता जूतरादित सिंधिया ने बनाया है, इसलिए सिंधिया जब जाता है तो सारे विधायक पीछे पूछ बन कर हिलाते हुए दोम निकल जाते हैं और अगर यह समर्पित कॉंगरस की विचारधारा की निता होते जिने यकीन होता कि कॉंगरस के कारिकरता नहीं मेरे लिए संखश करके मुझे जितवाया है कॉंगरस के चुनाव जिन पे मुझे वोट पड़ा है मेरी टिकेट किसी और नेता ने, सुनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी के कहने पर हुई है, तो कताई भी ये लोग विधायक पार्टी छोड़कर नहीं जाते, लेकिन आज अच्छा है मैं आपको फिर कह रही हूँ, सुनिया गांधी जी जब मिली थी, एक ही बात माडम क कहा मैंने, जो मैं दोबारा दोरा रही हूँ, आप से, कि माडम आपको कड़े फैसले लेने होगे, और खासो से राहुल गांधी जी से सब अपील करते हैं, ये भजपा को आप से खत्रा है, इसलिए हर बार हमला आप पर किया जाता है, राहुल गांधी जी, प्रेंका नहीं, गांधी परिवार जो त्याग और बलिदान से, इसका स्तित्व है, वो कर रहा है, आज वो कॉंग्रस के परिवार को एक रखने में वो धागा जो है, आपको कभी नहीं दिखेगा, लेकिन मुमाला को एक रखने का काम, देश में दस सालमन महुंस जींची के नित्व में वो यह भूलना नहीं चाहिए, आज जो लोग मांग करते हैं कि किसी और को नित्व सोपी है, तो मुझे लगता है, एक कॉंग्रस में, लोग कहते हैं कि यह अपने पास मुठी में सत्ता और सब कुछ रखना चाहते हैं, मैं आप से पूछना चाहिए, क्या मनमुहन जी देश के परधान मंतरी दस साल तक रहे, गांधी परिवार से आते हैं, नहीं आते हैं, क्या पर्णम मुकर जी देश के राश्टपती बने, कॉंग्रस गांधी परिवार से आते हैं, नहीं, क्या प्रधिवा देवी सिंग पार्टिल देश के पहली महिला, राश्टपती बने यह फैसला सुनिया गांधी चीका था क्या वो गांधी परिवार से आती है जी नहीं ऐसे कितने नेताओं के नाम बता सकती हूँ जो परधान मंतरी बने राश्टपती बने ओप राश्टपती बने गवर्न राज्येपाल बने ये कोई भी कॉंग्रस के परिवार से गांधी परिवार से नहीं आता है इस परिवार का सिर्फ तयाग और बलिदान है और एक परिवार एक सुत्र की तरह कॉंग्रस को एक रखे हुए है कॉंग्रस को वापिस मजबूत संगठन को करते हुए भाजपा को बाहर उठाकर फैक सकते हैं कि नफ़रत की राज़नेती को यह काम सिर्व गांधी परिवार्च कर सकते हैं क्योंकि सुम्या गांधी जी नित्व में किया इसलिए भाजबाई बारी बारी परिवारबाध का आरोब लगाते हैं जब कि अपने घर में आप देख सकते हैं